नमस्कार दोस्तों, स्वागत है फिर से एक न्यू वीडियो पर। दोस्तों अगर आप भी BSc first year, second year, third year किसी भी क्लास के स्टूडेंट हैं तो आपके लिए वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है। इस वीडियो में बात करेंगे कि bsc में पासिंग अंक, passing marks कितने चाहिए होते हैं, ठीक है, यानी कि 2022 में सब्जेक्ट में कितने अंक में पास होते हैं, सभी विषय में बात करेंगे कंप्लीट डिटेल से, और प्रैक्टिकल में कितने अंक लाते हैं तो इसमें पास होते हैं, इस टॉपिक में भी बात करने वाले हैं, ठीक है। तो वीडियो में थोड़ा सा टाइम निकाल कर यह वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा, ठीक है। और सभी यूनिवर्सिटी में इस प्रकार का जो काउंट होता है अंक, ठीक है, तो सभी यूनिवर्सिटी के लिए इम्पोर्टेंट है, ठीक है। काफ़ी लोगों का क्वेश्चन वगैरह आ रहा था, ठीक है, कि पासिंग अंक किस प्रकार जोड़े जाते हैं bsc में, ठीक है। तो उसके लिए हम फाइनल वीडियो बनाकर ला लें, ठीक है, कितने नंबर में पास होंगे 2022 में, ठीक है, 2022 के अनुसार हम यहाँ पर बताने वाले हैं। तो कंप्लीट डिटेल्स इस वीडियो में हम बताएंगे आगे वीडियो पर। तो इससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए तो सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा, क्योंकि यहाँ पर रिजल्ट से संबंधित जानकारियाँ, ठीक है, रिजल्ट से संबंधित जानकारियाँ सबसे पहले अपलोड होगी, क्योंकि अभी रिजल्ट वगैरह आने वाला है, तो सभी छोटी मोटी जानकारियाँ अपलोड होगी और कॉलेज से संबंधित जानकारियाँ भी हम यहाँ पर अपलोड करते रहते हैं। तो सब्सक्राइब आपको करना बनता है, ठीक है, और कमेंट कर सकते हैं, ठीक है। इस वीडियो को देखने के बाद भी आपके मन में कोई क्वेश्चन है तो कमेंट करके पूछ सकते हैं, ठीक है। और यहाँ पर इस वीडियो के लिए 100 लाइक का टारगेट हम यहाँ पर रखें, आप 100 लाइक प्लीज़ कंप्लीट करा दीजिएगा, काफ़ी मेहनत लगती है 100 लाइक का टारगेट इस वीडियो के लिए। और Teligram group पे ज्वाइन नहीं किया है तो ज्वाइन कर लीजिएगा, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन पे मिल जाएगा। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं यहाँ पर, ठीक है। तो यहाँ पर वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले बात करेंगे फाउंडेशन, फाउंडेशन कोर्स की बात करेंगे तो फाउंडेशन में आपके 3 पेपर होते हैं, ठीक है। पहला पेपर, दो पेपर यहाँ पर पैंतीस पैंतीस अंक के होते हैं, ठीक है, और एक पेपर यहाँ पर 30 अंक का होता है, फर्स्ट पेपर, सेकंड पेपर और थर्ड पेपर, ठीक है। तो फ्रेंड यहाँ पर रिजल्ट किस प्रकार बनता है, ठीक है, तो यहाँ पर अगर आपके एक पेपर यहाँ पर गड़बड़ भी चल जाता है या दो पेपर भी गड़बड़ चल जाता है, तो आपको यहाँ पर सिर्फ चाहिए तीनों पेपर के मिला के अंक 34 अंक चाहिए होता है, ठीक है, 34 प्लस अंक चाहिए होता है, ठीक है। भले ही आपके एक में एक आए या दूसरे में दो आए और तीसरे में आपके 30 34 आ जाते हैं, तो आप आराम से पास हो जाते हैं। मान लो आपके एक पेपर में एक अंक आ रहा है, दूसरे पेपर में भी एक अंक आ रहा है, अगर तीसरे पेपर कोई भी पेपर हो, फर्स्ट पेपर, थर्ड पेपर, तीसरे पेपर में आपके 34 अंक आ जाते हैं तो आप आराम से पास हो जाते हैं। लेकिन ध्यान रहे आप उपस्थित होना चाहिए, अगर एक पेपर में अनुपस्थित हैं तो इस पर आपको जो है बेक आ सकती, ठीक है। तो आपको उपस्थित, अगर आप तीनों पेपर में उपस्थित हैं तो आप आराम से पास हो जाते हैं, भले ही परसेंट आपका कम बनेगा, ठीक है। तो इस प्रकार जो है फाउंडेशन में पास होते हैं, ठीक है। फाउंडेशन कोर्स में पास होते हैं, तीन पेपर रहते हैं, ठीक है। तो तीन पेपर के मिला के आपको टोटल मार्क्स यहाँ पर चौंतीस अंक लाना होता है। भले ही आपके कोई पेपर अच्छा नहीं गया होगा और बाकी पेपर अच्छे गए होंगे, किसी विष-, एक विषय में जो है पासिंग अंक लाना ज़रूरी नहीं होता, ठीक है। तीनों अंक, तीनों को मिला के चौंतीस अंक यहाँ पर होना चाहिए, बस इस प्रकार आप पास यहाँ पर हो जाते हैं, ठीक है, फाउंडेशन कोर्स में, ठीक है। यहाँ पर अगला बात कर लेते हैं केमिस्ट्री की, ठीक है। केमिस्ट्री की बात कर लेते हैं तो केमिस्ट्री के भी तीन पेपर यहाँ पर होते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर बात कर लेते हैं, फर्स्ट पेपर यहाँ पर सत्ताईस अंक का होता है, सेकंड भी यहाँ पर सत्ताईस और एक पेपर यहाँ पर होता है छब्बीस अंक का, ठीक है। तो यहाँ पर किस प्रकार पास होंगे, तो सेम वही कंडीशन है फाउंडेशन के समान। यहाँ पर जो है तीनों के अंक मिलाकर यहाँ पर टोटल अंक आपको कितना लाना है, सत्ताईस अंक लाना है, ठीक है। यहाँ पर तीनों को मिला के आपके सत्ताईस अंक यहाँ पर हो जाते हैं तो आप केमिस्ट्री में पास हो जाते हैं, ठीक है। ऑर्गेनिक, इनऑर्गेनिक, फिजिकल तीनों पेपर के मिला के अगर आपके सत्ताईस अंक हो जाते हैं, भले आपके एक पेपर में मान लो आपके दो अंक मिल रहे हैं, एक पेपर में तीन अंक मिल रहे हैं और एक पेपर में आपके अच्छे खासे अंक यहाँ पर मिल जाते हैं, जैसे कि छब्बीस है तो आपके पच्चीस मिल गए, ठीक है। तो आप आराम से यहाँ पर पास हो जाते हैं, ठीक है। पच्चीस अंक मिल जाते हैं, एक में पच्चीस अंक मिल जाते हैं, ठीक है। तो आप आराम से पास हो जाएंगे, ठीक है। अगर आपके मान लो फर्स्ट पेपर सेकंड पेपर अच्छा नहीं गया, थर्ड पेपर बहुत अच्छे चल जाते हैं, पूरे से पूरे अंक आ जाते हैं और टोटल मिला के आपके यहाँ पर सत्ताईस अंक हो जाते हैं, तो आप आराम से पास हो जाएंगे, घबराने की ज़रूरत नहीं है। तो इस प्रकार केमिस्ट्री के अंक काउंट होते हैं और केमिस्ट्री यहाँ पर सत्तर अंक का यहाँ पर पेपर होता है और बाकी प्रैक्टिकल का रहता है, तो प्रैक्टिकल के बारे में आगे लास्ट में बात करेंगे, ठीक है। अब यहाँ पर बात कर लेते हैं केमिस्ट्री, सॉरी जूलॉजी और बॉटनी का, ठीक है। इन दोनों के भी दो दो पेपर यहाँ पर देखने को मिलते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर बात कर लेते हैं, यहाँ पर चालीस चालीस अंक यहाँ पर इनके पेपर होते हैं, ठीक है। तो इन दोनों के अंक यहाँ पर कितने अंक लाएंगे तो आप पास हो जाएंगे, ठीक है। तो चालीस चालीस इस पे बात करें तो आपको, आपको पासिंग अंक कितने होते हैं, चालीस दूनी अस्सी, ठीक है। अस्सी में से अगर आप अस्सी में से अगर आप कितने अंक लाएंगे तो पास हो जाएंगे। तो यहाँ पर भाग देते हैं सबसे पहले तीन से, ठीक है। चालीस में तीन से भाग यानी कि तीन से काटेंगे हम, तो यहाँ पर एक और बचेगा कितना, एक बचेगा, यानी कि तीन तीन नौ। यहाँ पर आपको जो है चौदह अंक अगर आप लाते हैं, ठीक है। यहाँ पर बॉट सॉरी जूलॉजी और यहाँ पर बात कर रहे हैं बॉटनी के, चालीस चालीस अंक यहाँ पर पेपर होते हैं, ठीक है। दो पेपर होते हैं, तो यहाँ पर पासिंग अंक कितने चाहिए, यहाँ पर चौदह, यानी कि ज़्यादा ले रहे हैं हम, ठीक है। यहाँ पर वैसे तो साढ़े तेरह तेरह अंक में पास हो जाते हैं, तो चौदह चौदह अंक यहाँ पर लाते हैं तो आप पास हो जाते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर पास अंक आपको चाहिए दोनों पेपर के मिला के, टोटल मिला के आपके जो है अट्ठाईस अंक होना चाहिए, ठीक है।
यानी कि फर्स्ट और सेकंड पेपर मिला के आपके टोटल 28 मार्क्स होना चाहिए। तो 28 मार्क्स अगर आपके आते हैं तो आप आराम से पास हो जाते हैं प्रैक्टिकल को छोड़ के, ठीक है। अगर आपके फर्स्ट पेपर बेकार गया, सेकंड पेपर अच्छा गया, या सेकंड अच्छा गया, फर्स्ट बेकार गया, तो दोनों मिला के आपको 28 अंक चाहिए बस, ठीक है। बाकी प्रैक्टिकल के ऐड हो जाते हैं और आप आराम से पास हो जाते हैं। तो आपको जो है जूलॉजी और बॉटनी में जो है 28 अंक आपको यहाँ पर पासिंग अंक चाहिए, ठीक है। तो इस प्रकार जूलॉजी और बॉटनी में पास होते हैं, आपको लाना होता है 28 अंक, ठीक है, दोनों पेपर को मिलाकर, ठीक है। यहाँ पर अब बात कर लेते हैं प्रैक्टिकल की। यहाँ पर केमिस्ट्री के प्रैक्टिकल की बात करें तो केमिस्ट्री और सभी के प्रैक्टिकल की बात करें तो प्रैक्टिकल वगैरह फ्रेंड यहाँ पर जो है 50 अंक के प्रैक्टिकल होते हैं आपके, ठीक है। यहाँ पर केमिस्ट्री के 50 अंक के प्रैक्टिकल होते हैं, सभी के 50 अंक के प्रैक्टिकल होते हैं, ठीक है। केमिस्ट्री की बात करें या बॉटनी जूलॉजी की बात करें तो 50 अंक का यहाँ पर पेपर हो, यानी कि प्रैक्टिकल होता है, पेपर कहें यानी कि प्रैक्टिकल पेपर। तो 50 अंक में से अगर आप यहाँ पर 17 अंक लाते हैं, ठीक है, 17 अंक अगर आप लाते हैं तो आप प्रैक्टिकल में पास हो जाते हैं, ठीक है। या तो केमिस्ट्री की बात करें या तो बात करें जूलॉजी की, ठीक है, जूलॉजी की बात करें या केमिस्ट्री की बात करें तो आप जो है 50 में से जो है 17 अंक यहाँ पर आपको देते हैं तो आप प्रैक्टिकल में पास हो जाते हैं, अन्यथा आप फेल हो जाएंगे, ठीक है। तो इस प्रकार जो है प्रैक्टिकल में पास होते हैं, 50 में से आपको जो है 17 अंक लाना होता है। कोई भी प्रैक्टिकल हो तो 17 अंक में आप आराम से पास हो जाते हैं। अगर आप प्रैक्टिकल में उपस्थित हैं तो आपको 17 अंक आराम से टीचर द्वारा मिल जाता है, ठीक है। अब बैक कब आती है इसके बारे में बात कर लेते हैं थोड़ी बहुत, ठीक है। अगर आप फ्रेंड यहाँ पर केमिस्ट्री के 3 पेपर हैं, ठीक है, फर्स्ट, सेकंड और थर्ड, और यहाँ पर बात कर लेते हैं जूलॉजी के यहाँ पर फर्स्ट और सेकंड पेपर है, ठीक है। अगर आप केमिस्ट्री में एक दो सब्जेक्ट में फेल होते हैं, ठीक है, अगर आप केमिस्ट्री में दो सब्जेक्ट में फेल होते हैं तो आपको जो है केमिस्ट्री में यहाँ पर सप्लीमेंट्री आ जाएगी। लेकिन यहाँ पर बात कर लेते हैं अगर आप जो है यहाँ पर केमिस्ट्री के एक पेपर और जूलॉजी के एक पेपर, या मान लो यहाँ पर बॉटनी है, ठीक है, बॉटनी का फर्स्ट और सेकंड, या तो आप यहाँ पर फेल होते हैं क्या जूलॉजी के सेकंड पेपर या बॉटनी के फर्स्ट पेपर, या कोई भी पेपर हो, सेकंड पेपर भी हो तो चलेगा। तो यहाँ अगर आप दो सब्जेक्ट में अलग-अलग पेपर में फेल होते हैं तो आपको यहाँ पर जो है सीधा डायरेक्ट में फेल कर दिया जाता है। लेकिन सप्लीमेंट्री आपको कब आएगी? सप्लीमेंट्री आपको आएगी अगर आप केमिस्ट्री के फर्स्ट, सेकंड, थर्ड इनमें से अगर आपको तीनों में फेल हो जाते हैं तो आपको यहाँ पर सॉरी तीनों में अगर कम अंक आते हैं तो आपको जो है यहाँ पर सप्लीमेंट्री आ जाएगी। लेकिन यहाँ पर अगर आप जूलॉजी या बॉटनी का ऐड कर लें तो बॉटनी में एक विषय में और केमिस्ट्री के एक विषय में अगर कम अंक हो जाते हैं, ठीक है, तो आपको यहाँ पर जो है सीधा फेल कर दिया जाता है। आप इस प्रकार यहाँ पर फेल हो जाते हैं, ठीक है। तो उम्मीद है आपको जो है ये वीडियो समझ में आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई होगी तो वीडियो को कर दीजिएगा लाइक और रिजल्ट से संबंधित जानकारी के लिए हमारे चैनल को कर लीजिएगा सब्सक्राइब। बाकी कोई क्वेश्चन है तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मिलते हैं अगले वीडियो पर। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।